भारत की बहुआयामी व्यक्तित्व वाली Radhika Sarathkumar एक अभिनेत्री, निर्देशक, निर्माता और राजनीतिज्ञ के रूप में एक समृद्ध करियर का दावा करती हैं। उनका योगदान विभिन्न फिल्म उद्योगों में फैला हुआ है, जिसमें मुख्य रूप से Tamil और Telugu cinema, टीवी धारावाहिक और वेब श्रृंखला पर ध्यान केंद्रित है। इसके अतिरिक्त उन्होंने Hindi, Malayalam और कन्नड़ फिल्मों में उल्लेखनीय भूमिकाएं निभाई हैं। मनोरंजन उद्योग से जुड़े परिवार में जन्मी Radikaa दिवंगत अभिनेता M. R. Radha और Geetha की बेटी हैं। उनके पिता का पैतृक संबंध Tirupati से जुड़ा है, जबकि उनकी मां श्रीलंकाई Tamil मूल की हैं। Radikaa की शैक्षिक यात्रा उन्हें भारत, Sri Lanka और United Kingdom के संस्थानों में ले गई और एक विविध और वैश्विक परिप्रेक्ष्य को आकार दिया। अपने परिवार में Radikaa का अपने भाई बहनों के साथ घनिष्ठ संबंध है। उनकी Nirosha नाम की एक छोटी बहन है, जिसने उनकी तरह एक अभिनेत्री के रूप में सफलता पाई है। दो छोटे भाई Raju और Mohan पारिवारिक गतिशीलता को बढ़ाते हैं। विशेष रूप से Radikaa के दो सौतेले भाई राधा रवि और M. R. R. Vasu भी हैं, जो फिल्म उद्योग के क्षेत्र में एक मजबूत संबंध स्थापित करते हैं। दिल के मामले में Radikaa की प्रेम कहानी अभिनेता Sarathkumar के साथ सामने आती है। 4 फरवरी 2001 को शादी के बंधन में बंधे इस जोड़े के बीच पहले दोस्ती हुई थी, जो एक रोमांटिक रिश्ते में बदल गई। इस अनोखी यात्रा को स्क्रीन पर और भी अमर बना दिया गया, जहां उन्होंने दो फिल्मों नम्मा अन्नाची उन्नीस सौ चौरानवे और सूर्यवंशम उन्नीस सौ सत्तानवे में स्क्रीन साझा की। उनके मिलन को 2004 में राहुल नाम के एक बेटे का जन्म हुआ, जिसने उनके व्यक्तिगत आनंद और पारिवारिक आनंद में एक नया आयाम जोड़ दिया। परिवार का विस्तार Radikaa की बेटी रेयान के साथ जारी रहा, जिसने 2016 में क्रिकेटर अभिमन्यु मिथुन से शादी करके अपनी खुद की यात्रा शुरू की। इस मिलन ने Radikaa के लिए माता-पिता बनने की खुशी को जन्म दिया, क्योंकि उसने अपने जीवन में एक पोते और एक पोती का स्वागत किया। विवाह, जन्म और साझा क्षणों द्वारा चिह्नित उनके पारिवारिक आख्यानों का अंतर्संबंध प्रेम और एकजुटता से बुनी गई एक टेपेस्ट्री को दर्शाता है। Radhika Sarathkumar की बहुमुखी प्रतिभा पारिवारिक ढांचे के भीतर उनकी भूमिकाओं से परे फैली हुई है। मनोरंजन उद्योग में उनकी पेशेवर यात्रा उत्कृष्टता से चिह्नित की गई है, जिससे उन्हें कई भाषाओं और माध्यमों में प्रशंसा और पहचान मिली है। एक अभिनेत्री के रूप में उन्होंने Tamil, Telugu, Hindi, Malayalam और Kannada cinema में अपने अभिनय से अमिट छाप छोड़ी है।
अभिनय से परे उन्होंने निर्देशन और निर्माण में भी कदम रखा है और कैमरे के पीछे एक रचनात्मक शक्ति के रूप में अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया है। मनोरंजन की दुनिया में अपने योगदान के समानांतर Radikaa ने राजनीति के क्षेत्र में भी कदम रखा है। इस क्षेत्र में उनका प्रवेश सामाजिक मुद्दों के प्रति उनकी प्रतिबद्धता और लोगों के कल्याण में सार्थक योगदान देने की उनकी आकांक्षा को उजागर करता है। भूमिकाओं का यह द्वंद्व सुर्खियों में और जनता की सेवा दोनों में Radhika Sarathkumar के बहुमुखी व्यक्तित्व को रेखांकित करता है। संक्षेप में, Radhika Sarathkumar की जीवन कहानी परिवार, करियर और सार्वजनिक सेवा के धागों से बुनी गई एक टेपेस्ट्री है। विविध भूमिकाओं और उद्योगों तक फैली उनकी यात्रा, उनके लचीलेपन, प्रतिभा और उनकी कला और जिस समुदाय की वह सेवा करती है, उसके प्रति स्थायी प्रतिबद्धता का प्रमाण है।